नमस्कार स्टूडेंट, आज हम तीसरा महत्वपूर्ण प्रलेख Prospectus के बारे में जानेंगे। तो कंपनी के पास तीन महत्वपूर्ण प्रलेख होते हैं जिन्हें कंपनी को इनकॉर्पोरेशन के समय रजिस्ट्रार को देना पड़ता है। पहला memorandum of association, article of association और तीसरा महत्वपूर्ण जो प्रलेख है वो है Prospectus. तो Prospectus होता क्या है? Prospectus एक तरह से एक डॉक्यूमेंट होता है जिसमें तीसरा महत्वपूर्ण डॉक्यूमेंट होता है ये, जो किसी पब्लिक कंपनी के द्वारा इशू किया जाता है, जिसे पब्लिक कंपनी इशू करती है। जैसे कि किसी पब्लिक कंपनी, ये जो Prospectus इशू किया जाता है ये after commencement of the business certificate, जैसे सर्टिफिकेट कंपनी को मिल जाता है, सार्वजनिक कंपनी को व्यापार शुरू करने का प्रमाण पत्र, तो जो है उस समय कंपनी को पैसे की आवश्यकता होती है, धन की आवश्यकता होती है। तो पैसे को प्राप्त करने के लिए मेन पर्पज होता है टू रेज the fund, अपने फंड को इंक्रीज करने के लिए कंपनी को पैसे के फंड के लिए जो है रिक्वायरमेंट होती है और उस फंड को प्राप्त करने के लिए जो है Prospectus इशू किए जाते हैं। ये जो प्रमोटर्स के द्वारा इशू किए जाते हैं, ये कंपनी के जो प्रमोटर्स होते हैं वो जो है इनकॉर्पोरेशन सर्टिफिकेट मिल जाने के बाद इसको इशू करते हैं। वास्तव में कंपनी का जन्म के संबंध में लोगों का ध्यान आकर्षित करने का यह एक प्रमुख साधन है। इस प्रकार प्रवण कंपनी का विज्ञापन भी होता है, एक तरह से एडवर्टाइजमेंट भी होता है, एडवर्टाइजमेंट की तरह भी काम करता है ये। कंपनी अधिनियम के अंतर्गत Prospectus निर्मित करने का अधिकार केवल जो है पब्लिक सेक्टर्स की कंपनी को ही होता है। पब्लिक सेक्टर की कंपनी ही इसे इशू कर सकती है। इशू करने का जो मेन पर्पज है, मेन ऑब्जेक्टिव्स है, वो होता है to issue of the shares या purchase of the shares and debentures, share और डिबेंचर परचेज करने के लिए। दूसरा जो ऑब्जेक्ट है कि ये जो है इसमें जो है Prospectus में सारी जानकारी, सारे रूल्स ऑफ रेगुलेशंस हमें रिटर्न में देने पड़ते हैं कि कैसे हम शेयर्स को परचेज करेंगे, कैसे सेल करेंगे, कैसे डिबेंचर इशू होंगे, कैसे क्या होगा, ये सारे रूल्स ऑफ रेगुलेशन Prospectus में होते हैं।
और हमें साथ ही साथ प्रोविज ये जो है Prospectus इशू करते समय जो है Prospectus में लिखी हुई सारी जो भी कंडीशंस हैं उन पर जो है डायरेक्टर्स के उस पर साइन होने ज़रूरी हैं। तो main contents of the prospectus, Prospectus में क्या-क्या मेन कंटेंट्स होते हैं? पहले prospectus means any documents which invites deposits from the public to the purchase share and debentures of the company. Share और डिबेंचर को परचेज करने के लिए या करते समय हम जो है Prospectus को इशू करते हैं। तो मेन कंटेंट्स कौन-कौन से हैं इसमें देखिए, मेन कंटेंट्स हैं इसमें सबसे पहला company name and address of its registrar office, यानी कंपनी का पूरा नाम देना पड़ता है, उसका एड्रेस जहाँ कंपनी रजिस्टर्ड है या जिस प्रदेश में कंपनी रजिस्टर्ड है या जिस डिस्ट्रिक्ट में कंपनी रजिस्टर्ड है, तो ये सारी बातें हमें Prospectus में लिख के देनी होती हैं। दूसरा होता है the main objectives of the company. दूसरा कंपनी का ऑब्जेक्टिव क्या है, कंपनी जो Prospectus इशू कर रही है आखिर कर किस लिए रही है, तो किस लिए करती है company generally Prospectus issue? Company generally Prospectus issue करती है अपने फंड को रेज करने के लिए, शेयर और डिबेंचर्स को परचेज करने के लिए जो है कंपनी जो है Prospectus इशू करती है। तीसरा है the number and classes of the share, किस टाइप के शेयर कंपनी इशू कर रही है, मतलब टाइप का मतलब किस टाइप के इक्विटी शेयर इशू कर रही है या प्रेफरेंस शेयर इशू कर रही है, या इक्विटी शेयर में ही कर रही है तो कौन से हैं, स्वेट शेयर हैं या जो है जनरल शेयर हैं, सिंपल शेयर हैं। अगर जो है प्रेफरेंस शेयर है तो वो कन्वर्टेबल है या नॉन कन्वर्टेबल है, पार्टिसिपेटेड है या not participated है, नॉन क्यूमुलेटिव है या क्यूमुलेटिव है। इस तरीके से हमें type and classes of the shares के बारे में भी इसमें देना पड़ता है। चौथा qualifications of the share of the directors, directors जो हैं उनकी क्वालिफिकेशंस के बारे में, ठीक है ना, नोट किया जाता है इसमें शेयर्स की क्वालिफिकेशंस के बारे में, मतलब share of the director, directors के जो है पूरे क्वालिफिकेशंस वगैरह इसमें नोट की जाती हैं। नेक्स्ट है The name and address of the director, director का पूरा नाम और पूरा पूरा एड्रेस भी इसमें नोट किया जाता है। मैंने मैनेजिंग डायरेक्टर्स और मैनेजर्स, जितने भी मैनेजिंग डायरेक्टर्स हैं, जितने भी मैनेजर्स हैं, सभी के नाम, एड्रेस, फ़ोन नंबर, ये सारी बातें इसमें नोट की जाती हैं। The minimum subscription which is 90% of the size of the issue. Minimum subscription company को 90% रिसीव्ड हो गया है अथवा नहीं, ये भी हमें इसमें नोट करना पड़ता है। The time of the opening and closing of the subscription list, पूरी सब्सक्रिप्शन की लिस्ट मतलब ओपनिंग की और क्लोजिंग की पूरी लिस्ट इसमें हमें देनी होती है। The, the amount payable on the application and allotment of each class of the share, सभी के जो है पूरी टोटल अमाउंट एप्लीकेशन की और अलॉटमेंट की, और जिस क्लास के भी वो शेयर हैं या डिबेंचर्स हैं, वो सारी बातें उसमें जो है हमें लिख करके देनी होती हैं। नेक्स्ट है underwriters of the issue, underwriter to the issue, underwriter का क्या इशू होगा, कितना कमीशन लेगा, कैश। अंडरराइटर होते कौन है? जो कि शेयर और डिबेंचर्स को बिकवाने वाले होते हैं, मीडिएटर जो होते हैं उन्हें हम अंडरराइटर ऑफ कमीशन, अंडरराइटर कहते हैं। अगला है merchant bankers of the issue, जो मर्चेंट बैंकर्स हैं, ब्रोकर वगैरह हैं जो, उनको कितना कमीशन दिया जाएगा, कितनी ब्रोकरेज दी जाएगी, that's it is include in the prospectus. तो Prospectus में ये चीज़ें इंक्लूड होती हैं। तो पहली बात तो Prospectus होता क्या है? Prospectus is an certificate to issue at the time of requirement of the fund और raise of the fund by the company. जब कंपनी अपने फंड को रेज करती है उस समय पे इसकी आवश्यकता पड़ती है। तो to issue of the share and debenture and purchase of the share and debentures at the time of the purchase of purchase and sale of the share and debenture we have to issue the prospectus. Prospectus हमको इशू करना पड़ता है। Prospectus के अंदर कंपनी के इंटरनल मामलों के जितने भी रूल्स ऑफ रेगुलेशन हैं, those are the written, वो सभी इसमें क्या होते हैं, लिखे हुए होते हैं। तो ये Prospectus है। Prospectus में सारी कंपनी से रिलेटेड बातें इंटरनल, वो सारी बातें ही इसमें जो है Prospectus में इंक्लूड होती हैं। और इस Prospectus को प्रमोटर्स इशू करते हैं at the time of the, uh, business commencement certificate receive करने के बाद।
जब हमें कमेंसमेंट ऑफ द बिजनेस का जो सर्टिफिकेट मिल जाता है उसके बाद में हम Prospectus इशू करते हैं फंड को रेज करने के लिए। इसे पब्लिक कंपनी ही जो है इशू कर सकती है। पब्लिक कंपनी के अलावा प्राइवेट कंपनी तो अपना बिजनेस जो है एमओए देने के बाद ही रजिस्टर्ड करा लेगी, ठीक है ना। इनकॉर्पोरेशन जब हो जाएगा कंपनी का तो बिजनेस स्टार्ट कर सकती है, लेकिन, लेकिन जो पब्लिक कंपनी जब तक जो है पूरे कमेंसमेंट ऑफ द बिजनेस का सर्टिफिकेट नहीं मिल जाता तब तक वो बिजनेस स्टार्ट नहीं कर सकती है। तो इसलिए उसको Prospectus इशू करना बहुत बहुत ही ज़रूरी होता है। Prospectus means the document which invites deposits from the public for the purchase of share and debentures of the company. Share और डिबेंचर परचेज करने के लिए जो है कंपनी Prospectus इशू करती है। Main contents of the Prospectus में company's name and address of and signature of the office, the main objectives of the company, company का मेन ऑब्जेक्टिव्स क्या है, the number of the classes of share, qualifications of the directors, the name, name and address of the directors, managing directors and managers, the qualifications, qualification shares of the director, director की qualification, the number and classes of the share, the name of name and address of the directors, managing directors और sub directors, the minimum, minimum subscription which 90% for size of issue of share, the, the time of the company and closing of the subscription list, the amount payable on the application and allotment of each class of share. तो ये जो है किस क्लास के शेयर्स कंपनी जो है उनके मतलब इक्विटी शेयर हैं या प्रेफरेंस शेयर हैं, उनकी टोटल अमाउंट्स के बारे में ये सारी बातें इसमें क्या होता है इंक्लूड होती हैं। तो ये हमने Prospectus के बारे में जाना। आइए अब हम इसके बाद में difference between memorandum of association and article of association को देखते हैं।
तो एक एमओए होता है, एक एओए होता है, हमने दोनों के बारे में जाना था। एमओए क्या होता है? जो कंपनी के एक्सटर्नल ऑब्जेक्टिव्स हैं उनके लिए बनाया जाता है। तो ऑब्जेक्टिव्स क्या होते हैं? पहले it define the objectives of the company. तो कंपनी के जो मेन ऑब्जेक्टिव्स हैं उनको डिफाइन किया जाता है इसमें। आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन में क्या किया जाता है? It definites it's definites the rules for attaining the objective manage, objective mentioned in memorandum of association. यानी कि इसका जो मेन ऑब्जेक्ट होता है कंपनी के एमओए का, ये बहुत ज़रूरी होता है कंपनी के लिए, कंपनी को इशू करना ही पड़ता है इसको। और जो एओए होता है ये कंपनी के इंटरनल रूल्स ऑफ रेगुलेशंस के लिए होता है, और ये भी बहुत महत्वपूर्ण जो है डॉक्यूमेंट होता है। अगला है पोजीशंस। पोजीशन क्या है? एमओए की जो पोजीशन है वेरी इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है, ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट है। बिना इस डॉक्यूमेंट के कोई भी कंपनी रजिस्टर्ड नहीं हो सकती। नेक्स्ट है सब्सिडरी कंपनी। सब्सिडरी कंपनी ये सहायक कंपनी होती है, और जो है ये जो है सब्सिडरी कंपनी होती है, सहायक कंपनी होती है, जो कंपनी के जो मेन ऑब्जेक्टिव्स है उसको प्राप्त करने में जितनी भी एक्टिविटियाँ लगती हैं उनको पूरा कराती है ये। Validity, the activity beyond beyond the power of MOA are not crossed to the performance by the manager manager and even all the main members can't rectify them. कहने का मतलब जो है वैलिडिटी जो होती है इनकी एमओए की, वो जो कंपनी के द्वारा जो पावर, कंपनी को जो पावर प्रदान की गई है बाहर बाहर से, उस कार्य को कंपनी के द्वारा कार्य माने जाते माने जाते समय या ऐसे कार्यों की पुष्टि समस्त सदस्यों सदस्य नहीं कर सकते एमओए में। एओए में क्या होता है?
एओए जो होता है इसमें कंपनी के अंदर जो इंटरनल जो रूल्स ऑफ रेगुलेशंस हैं, जिससे जो आउट मेमोरेंडम एसोसिएशन के जो पर्पज है उनको पूरा किया जा सके, उनसे रिलेटेड वर्क इसमें होता है। Next, relationship. Define the relationship between the company and the outsider. Company में और आउटसाइडर में क्या क्या डिफरेंस होता है, ये कम, ये जो है इसमें किया जाता है। Define the relationship between member and the company. इसमें जो है कंपनी के मेंबर और कंपनी दोनों की रिलेशनशिप डिफाइंड होती है। Necessarily it is properly is necessary to the to get the company. ये कंपनी के लिए बहुत ज़रूरी डॉक्यूमेंट होता है। Necessary for private but not necessary to purpose by public company. तो ये जो है इसकी जो नेसेसिटी होती है वो भी अपनी जगह ठीक होती है पब्लिक कंपनी की कंडीशन में। Alteration, it can be easily altered, many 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 matters require approval of the court. तो कुछ कंडीशन में कोर्ट से जो अप्रूवल लेना पड़ता है, वैसे तो इसकी इजी ही है, इजी अल्ट्रेशन हो सकता है, आसानी से हो सकता है। कोई चेंज करना हो एमओए में तो एक विशेष प्रस्ताव के द्वारा, एक विशेष प्रोविजन के द्वारा हम अमेंडमेंट करके उसमें कुछ चेंज कर सकते हैं। It can be easily altered by a by a resolution, special resolution. अगर एओए में कुछ चेंज करना है तो वो उसके लिए भी एक स्पेशल रेजोल्यूशन जो है इशू करना पड़ेगा, तब जा कर के हम उसमें कोई चेंज कर सकते हैं। तो ये रूल्स ऑफ रेगुलेशन एक बार बन गए तो उसके बाद में दोबारा यूज ये मतलब नहीं हो सकते। तो आज हमने डिफरेंस बिटवीन एओए और एमओए, मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन और आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन के बारे में जाना, उसका डिफरेंस पढ़ा, और जो है किस टाइप से कंपनी अब से कर सकती है, इस बात इसके बारे में हमने जाना। Thank you very much. आज के लिए इतना ही।